हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। पारा टीचर आकलन परीक्षा वन टू फाइव के Hindi, I repeat Hindi language का सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे। तो चलिए आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। बाय the way, अगर आप सिक्स टू एट की आंसर की देखना चाहते हो या फिर किसी और सब्जेक्ट की आंसर की देखना चाहते हो, आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर ओपन कीजिएगा, वहाँ पे लिंक मैंने डाल रखी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारा जो है आंसर की आपको मिल जाएगा। पहले मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है, उसे जाकर जरूर देख दें। बाय the way, आपको मैं बता दूं वन टू फाइव का सीडीपी के आंसर की को मैंने अपलोड कर दिया है। हिंदी की अभी आप देख रहे हो वीडियो, और आगे आने वाला कौन से सब्जेक्ट की आंसर की बनाई जाए तो नीचे कमेंट करके वो ज़रूर आप लिखें। और इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हो, सपोज कर लो आप मधुपुर से देख रहे हो, चतरा से देख रहे हो, पलामू से देख रहे हो, गढ़वा से देख रहे हो, गोड्डा से देख रहे हो, देवघर से देख रहे हो, नीचे कमेंट करके ना एक बार उस जगह का नाम जरूर लिख दें और जिस कस्बे से देख रहे हो, जिस गाँव से देख रहे हो वो ज़रूर लिखें। मुझे जानना है आप कितने लोग जो है कहाँ कहाँ से इस वीडियो को देख पा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। भाषा की शिक्षा के अंतर्गत सुनने का क्या अर्थ है? देखिए, सुनने का मतलब इंग्लिश में ना, इंग्लिश में से समझाता हूँ, आप बहुत आसानी से समझ पाओगे। हियर और लिसन में क्या फ़र्क है? दोनों का तो मतलब आप बोलोगे कि सुनना ही होता है, नहीं। हियर मतलब होता है बिल्कुल आप रोड चलते हुए हॉर्न की आवाज़ सुनते हो या फिर गाय की आवाज़ सुनते हो या फिर कोई बातचीत कर रहा है, फल वाला जो है सब्जियां बेच, बेचने वाला आवाज़ लगा रहा है, वो आप हियर करते हो। लिसन करने का मतलब होता है घर में जब रात को बारह बजे या एक बजे कोई आपके फ़ोन को कर दे तो आप लिसन करते हो, या फिर आप बहुत ही एक जो है किसी बच्चे को देख रहे हो, केयरफुली देख रहे हो और उसके द्वारा जो बातें कही जाती है वो आप लिसन करते हो। यानी कि सीधी सीधी बात है, लिसन करने का मतलब है बहुत ध्यान से किसी चीज़ को सुनना, हियर मतलब होता है अनमने ढंग से सुनना। तो अब देखिए यहाँ पे पूछा गया भाषा की शिक्षा के अंतर्गत सुनने का क्या अर्थ है। स्कूल में जब आप पढ़ा रहे हो तो वहाँ पे आप ऐसे अनमने ढंग से सुनोगे या गंभीरता से सुनोगे? तो सीधी सीधी बात है, केवल आप ध्वन, ध्वनि संकेतों का श्रवण तो नहीं करोगे, यानी कि हियरिंग तो नहीं करोगे ना। ये देखो यहाँ भी श्रवण है, यानी कि इसे आप जो है हियर नहीं कर रहे हो। ध्यान से, ध्यानपूर्वक श्रवण ये भी ठीक है, लेकिन बोधपूर्ण श्रवण का मतलब होता है सुनने के साथ साथ किसी चीज़ को सीखना, अप्लाई करना लाइफ में। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक का सी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। कौन सी परीक्षा अच्छे और कमजोर बालकों में भेद स्थापित करने में सक्षम है? सबसे पहली बात तो मैं ना ये बताऊं, पता नहीं क्वेश्चन किसने सेट करा है, आप किसी को अच्छा या कमजोर बच्चा कह ही नहीं सकते हो। हो सकता है आपने रियल लाइफ में बहुत ऐसे एग्जाम्पल देखे होंगे, क्लास टेन तक वो बच्चा बहुत ही बेकार था, पढ़ाई में बिल्कुल ही चौपट था, जैसे बोलचाल की भाषा में कहा जाता है, लेकिन वो बिजनेसमैन बड़ा बन, बड़ा बिजनेसमैन बन गया, उसने बहुत सारे जो है अपनी अंपायर खड़ी कर ली, बहुत सारे पैसे हैं, लाइफ में सक्सेसफुल है वो। तो कहने का मतलब यह है कि कोई कमज़ोर या अच्छा बच्चा होता नहीं है। खैर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं आपको आंसर बता दूं, आपको भेद यानी कि डिफरेंस करना है, कैसे करोगे?
निभाना, जो निबंध वाले प्रश्न हैं वो आप टेस्ट करा लोगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न ले लोगे, उससे मौखिक परीक्षा ले लोगे। तो देखिए अकॉर्डिंग टू नई एजुकेशन पॉलिसी आप सारे फॉर्मूला को अप्लाई करके अच्छे बच्चे और कमज़ोर बच्चे में अंतर स्थापित कर सकते हो, जो कि ये गलत है, बट कोई नहीं, आंसर मैं आपको बता रहा था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। देखो ये पैसेज है और इस पैसेज में संस्कृति के बारे में बातें, बातें जो है की गई है, यानी कि संस्कृति जो है आपके रग रग में बसा है, आप कोई भी काम करते हो उसमें संस्कृति की छाप दिखती है। ये सारे पैसेज में ये बातें आपको लिख देखने को मिल जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं। इस अवतरण का सर्वाधिक सर्वयुक्त जो उपयुक्त शीर्षक है वो क्या होना चाहिए, यानी कि टाइटल पूछा गया है आपसे। तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, संस्कृति आत्मा का गुण, संस्कृति व्यवहारिकता या सभ्यता और संस्कृति, संस्कृति और उसकी व्यापकता। देखो मैंने अभी आपको क्या बताया कि आप कुछ भी करते हो उसमें संस्कृति का आपको योगदान दिखता है, चाहे आप पूजा करते हो, जैसे देखो हिंदू भाई बहन जो है हाथ जोड़कर पूजा करते हैं, मुस्लिम जो है हाथ खोलकर पूजा करते हैं, बैठकर, तो सबके संस्कृति में जो है आपको प्रार्थना में जो है अलग-अलग संस्कृति की छाप दिखती है। तो आंसर क्या हो जाएगा, 108 का ए। आगे बढ़ेंगे 109, मोटी काली मोटी छपी पंक्ति, यानी कि देखो ये काली मोटी पंक्ति, मैं तो एक बार डर ही गया था ये क्या बोल रहा है। देखो यहाँ पे आपको दिखेगा ये जो मोटी पंक्ति है ना ये है, इसका क्या मतलब है, संस्कृति जिंदगी का एक तरीका है, यानी कि जिस संस्कृति से आप आते हो आप के जीवन का एक तरीका वो बन जाता है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन क्या पूछा है, अब पूछा है कि संस्कृति क्या है, ये पूछ रहा है। तो संस्कृति क्या है, मनुष्य के सभी कार्यों और उसके बिहेवियर यानी कि व्यवहार को प्रभावित और नियंत्रित करती है। कौन करती है नियंत्रित? संस्कृति जो है नियंत्रित करती है। 109 का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। संस्कृति की व्याप्ति है, देखिए क्या है व्याप्ति, तो अभी मैंने अभी बताया आपको कि ये जो जिंदगी के जितने भी कार्य और व्यवहार हैं उसे क्या कहते हैं, एक्टिविटी यानी कि क्रियाकलाप। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, 110 का सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। संस्कृति निरंतर प्रवाहमान है। देखो यहाँ पे एक्चुअली यहाँ पे लिखने का थोड़ा सा जो है गड़बड़ी आपको देखने को मिलेगा, आकार यहाँ पे छूट गया है। प्रवाहमान है क्योंकि, पूछा गया है क्योंकि ये प्रवाहमान क्यों है, तो देखिए ये हमारे जिंदगी के संस्कार भावी पीढ़ी को संस्कृति, संस्कृति के रूप में जो है मिलते हैं, इसलिए जो है संस्कृति क्या है, प्रवाहमान है, यानी कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन, फिर तीसरे जनरेशन, फिर इसी तरह से सो ऑन आगे चलता रहता है, ये चक्र है, चलता रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 112 की ओर। हमारी संस्कृति क्या है, पूछा गया है हमारी संस्कृति क्या है। हम जिस समाज में रहते हैं उसी समाज में जो संस्कृति अन्य लोग कर रहे हैं उनसे हम लोग सीखते हैं। छोटा बच्चा को आप जो है बोलते हो कि पूजा हो रही है, आंख बंद करो और दोनों हाथों को जोड़ो, तो बच्चा वहां से जो है चीज़ों को एडॉप्ट करता है, सीखता है। 112 का क्या होगा, ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। सही वर्तनी का जो है रूप कौन सा है, यानी कि सही सही लिखा हुआ कौन सा है। तो सही लिखा हुआ अनभिज्ञ जो है आप ऐसे लिखोगे। और नीचे कमेंट करके उज्जवल कोई लिख के दिखा दे, मैं जान जाऊंगा। और उज्जवल जो है आपको नीचे कमेंट करके लिखना है कि उज्जवल को आप कैसे लिखते हो, ठीक है। और एक स्पेलिंग इंग्लिश वाला मैं पूछ लेता हूँ, वैक्यूम को कैसे लिखोगे, वैक्यूम यानी कि खाली जगह, उसे इंग्लिश में कैसे लिखोगे, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आगे देखो अलंकार पहचानना है, बहुत ही आसान सा है। बसे बुराई जासी तन ताही को सम्मान, भालो भालो कही छोड़िए खोटे ग्रह जप दान। दृष्टांत अलंकार है, समझाने का समय नहीं है, आराम से आप जो है चीज़ों को देख लीजिएगा एक बार। उपमा अलंकार किसे कहते हैं, उत्प्रेक्षा अलंकार किसे कहते हैं, तो उसे देख लेना। अब देखिए एक और जो है रस के बारे में पूछा गया है। अखिल भुवचर अचर सब हरि मुख में लखी मातु, चकित भई गदगद वचन विकसित मुख पुल कातु। इसमें जो है करुण रस है, करुणा आपको देखने को मिलेगा। इसमें क्या है, करुणा मिलेगा, सम प्यार मिलेगा। आगे देखो सुरपति में कौन सा समास है, सुर का पति तत्पुरुष है, बिल्कुल आसान सा था। समस्त पृथ्वी से रहने संबंध रखने वाले को क्या कहते हैं, सार्वभौमिक। कौन सा है ऑप्शन, देखो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे 117 की ओर। निम्नलिखित क्रियाओं में कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? फड़फड़ाना ये नहीं है, बिल्कुल सही बात है। मिमियाना ये भी नहीं है, हिनहिनाना भी नहीं, लेकिन झुठलाना जो है ये अनुकरणात्मक क्रिया नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। किस वाक्य में क्रिया का भाव वाच्य प्रयोग में लाया गया है? देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा उससे फल नहीं खाए गए, उससे फल नहीं खाए गए। आखिरी सवाल है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य क्या है? तो देखिए राम और सीता वन को गए, वन में नहीं, राम और सीता वन को गए, दोनों कहाँ गए, वन को गए। तो इसका सही आंसर क्या होगा, 120 का डी। अगर वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखिए, ताकि मुझे पता चल सके वीडियो आपने पूरी देखी है। और आप सभी का बहुत बहुत आभार। वीडियो जहाँ से भी देख रहे हो, जिस जिले से, जिस कस्बे से, जिस गांव से देख रहे हो, उसका नाम नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ मैं। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, जीवन में आगे बढ़ते रहें, लोगों को जरूर वीडियो शेयर करें और लाइक का बटन दबा दें। और नए हो आप, पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए फिर से आप सभी का हाथ जोड़ के शुक्रिया, नमस्ते।